हेलो दोस्तों दोस्तों RRC railway group D की CBT expected cut off 2019 कितना जा सकता है? जोन वाइज में आपको आपकी कास्ट के हिसाब से यूआर, ओबीसी, एससी, एसटी बिल्कुल फाइनल और एग्जैक्ट कट ऑफ मैं आपको बताने वाला हूं। आप लोग ध्यान से वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन हम RRC group D के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को पता है कि टोटल जो वैकेंसी है वो है एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर, ठीक है, एक लाख प्लस वैकेंसी है टोटल। दोस्तों फॉर्म भी बहुत ही ज़्यादा सबमिट हुए हैं, ठीक है, फॉर्म कितने सबमिट हुए हैं उसकी चिंता आपको नहीं करनी है। देखिए टोटल सोलह जोन थे, central railway, east central railway, EC railway, ठीक है, eastern railway, north central railway, north eastern railway, north western railway, ये सारे सोलह जोन थे दोस्तों। आप लोगों ने जिस भी जोन से अप्लाई किया है, ठीक है, सब कुछ सारी ऑफिशियल आपके एडमिट कार्ड, सारी जानकारी आप उसी जोन में देखिएगा, ठीक है, क्योंकि एक्यूरेट जानकारी आपको उसी साइट पर मिलेगी जिस भी जोन से आपने अप्लाई किया है। अब दोस्तों आप देखिए, जैसे मैं बात करता हूँ वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे की, दोस्तों देखिए यहाँ पर वैकेंसी कितनी है। जनरल कैटेगरी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर है एक हज़ार पाँच सौ छियानवे वैकेंसी। एससी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर छः सौ तैंतीस वैकेंसी है और एसटी कैटेगरी की बात करें तो तीन सौ आठ और ओबीसी के है एक हज़ार अस्सी, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए दोस्तों चार सौ दो वैकेंसी है। टोटल मिला के यहाँ पे हो जाती है चार हज़ार उन्नीस वैकेंसी। मतलब कि दोस्तों west central railway W C R railway में चार हज़ार उन्नीस वैकेंसी है, ठीक है। टोटल वैकेंसी दोस्तों चार हज़ार उन्नीस है। अब यहाँ से कितने फॉर्म सबमिट हुए होंगे? फॉर्म बहुत ज़्यादा सबमिट हुए होंगे। आपको पता है दोस्तों, जैसे सीबीटी टेस्ट होना है आपका, उसके बाद आपका फिजिकल कराया जाएगा, ठीक है। दोस्तों मैं आपको step by step cut off बताने वाला हूँ हर जोन का, ध्यान से समझिएगा और ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, इस बार आप लोग मेहनत अच्छे से करिएगा, पढ़ाई करिएगा। ये मत देखिएगा बहुत ज़्यादा फॉर्म सबमिट हुए हैं तो हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा नहीं है, पढ़ाई करिएगा, ठीक है। कट ऑफ देखिए पिछले बार के लगभग लगभग ही कट ऑफ जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जा सकता कट ऑफ, क्योंकि दोस्तों देखिए मैं आपको वजह बताता हूँ, वैकेंसी दुगनी है। जो पिछले बार वैकेंसी आई थी रेलवे ग्रुप डी की वो इससे आधी थी, और ये जो अभी आई हुई है ये एक लाख प्लस वैकेंसी है, मतलब ये दुगनी है, ठीक है। तो इसका कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगा। देखिए हमेशा कंपटीशन बढ़ता है, हर साल कंपटीशन बढ़ता है, आप लोग इस चीज़ को जानते हैं। लेकिन दोस्तों इस बार वैकेंसी भी बढ़ी है, ठीक है, इसलिए कट ऑफ में ज़्यादा बिल्कुल भी फ़र्क नहीं होने वाला है। दोस्तों यदि मैं बात करूं फिजिकल के लिए कट ऑफ की, आप लोग कितने नंबर पे फिजिकल के लिए आपका नाम आ जाएगा। दोस्तों आपने सेंट्रल रेलवे से अप्लाई किया हुआ है, कितने भी फॉर्म भरे हों दोस्तों, यहाँ पर कितने भी फॉर्म भरे हों, यदि आप दोस्तों जनरल कैटेगरी में आते हो, आपको सिलेबस पता है, सौ नंबर का आपका पेपर होना है, नब्बे मिनट आपको टाइम मिलना है, ठीक है। तो दोस्तों सौ नंबर में से आपको यदि आप जनरल कैटेगरी में आते हो दोस्तों तो आपको दोस्तों करीब करीब 65 नंबर लाने होंगे, ठीक है दोस्तों। 65 नंबर सेंट्रल रेलवे से आपको लाने होंगे जनरल कैटेगरी में, तब दोस्तों आपका फिजिकल के लिए नाम ज़रूर आ जाएगा। और दोस्तों ऐसा भी होता है कि 65 में ही आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए, ठीक है दोस्तों। ओबीसी की बात करूं तो ओबीसी को भी दोस्तों 65 और 64 के करीब ही नंबर लाने पड़ेंगे, क्योंकि जनरल और ओबीसी के जो नंबर हैं बिल्कुल आसपास आसपास ही घूम रहे हैं, ठीक है। एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें दोस्तों तो एससी वालों को करीब करीब 62 टू 63 मार्क्स लाने होंगे दोस्तों, ठीक है। फिजिकल में नाम लाने के लिए दोस्तों इतने नंबर की आपने पढ़ाई कर ली है दोस्तों तो कंफर्म आपका फिजिकल के लिए नाम आ जाएगा, ठीक है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी को कम से कम 60 नंबर की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर कर जानी पड़ेगी, आपका फिजिकल में नाम आ जाएगा फिजिकल के लिए, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स का कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाता है। ईस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करें दोस्तों तो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ है दोस्तों, east central railway general category का जो कट ऑफ जाएगा करीब करीब दोस्तों चौंसठ प्लस आपको कट ऑफ देखने का मिलेगा जनरल कैटेगरी का। और ओबीसी की बात करें दोस्तों तो ओबीसी का कट ऑफ यहाँ पर आपको तिरसठ प्लस आपको लाने पड़ेंगे ईस्ट सेंट्रल रेलवे से यदि आप हैं। और एससी और एसटी की बात करें दोस्तों तो करीब करीब आपको 59 से दोस्तों 61 के अंदर आपको मार्क्स लाने पड़ेंगे यदि आप एससी और एसटी कैटेगरी से आते हो। दोस्तों ईस्ट कोस्ट रेलवे की बात करें तो यूआर को दोस्तों यहाँ पर करीब करीब तिरसठ नंबर लाने होंगे और ओबीसी को भी करीब करीब दोस्तों तिरसठ नंबर लाने होंगे। और एसटी और एससी की बात करें तो आप लोग यहाँ पर यदि 59 टू 60 नंबर लाते हो तो आपके फिजिकल में आने के बहुत ज़्यादा चांस हैं ईसीआर रेलवे से। दोस्तों ईस्टर्न रेलवे से बात करें सीएलडब्ल्यूएन मेट्रो से तो दोस्तों जनरल देखिए वैकेंसी कितनी है, 4926, मतलब वैकेंसी ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों आपका जो कट ऑफ है यहाँ पर आपको कम से कम फिजिकल के लिए छियासठ नंबर लाने होंगे, ठीक है। फिजिकल के लिए कम से कम जनरल कैटेगरी को छियासठ लाने पड़ेंगे और ओबीसी को भी पैंसठ से छियासठ नंबर लाने पड़ेंगे। और एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो आपके मार्क्स सिक्सटी प्लस होने चाहिए, ठीक है। एससी और एसटी कैटेगरी के मार्क्स भी सिक्सटी प्लस होने चाहिए यदि आपने ईस्टर्न रेलवे, सीएलडब्ल्यू और मेट्रो वाले जोन से आपने फॉर्म सबमिट किया है तो। दोस्तों north central railway and DLW की बात करें तो देखिए जनरल कैटेगरी में आपका कट ऑफ करीब करीब दोस्तों चौंसठ के आसपास जाएगा फिजिकल के लिए। और ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का करीब करीब बासठ चला जाएगा दोस्तों। और एससी और एसटी का बात करें तो 58 से 61 के बीच में दोस्तों आपका कट ऑफ जाएगा एससी और एसटी कैटेगरी का। दोस्तों आप लोगों को पता होगा बहुत अच्छे से आप लोगों ने किस जोन से फॉर्म सबमिट किया है। ज़्यादातर लोगों ने जिस प्रदेश में वो रहते हैं, जिस प्रदेश में वो जोन आता है, ज़्यादातर लोगों ने वहीं सबमिट किया है। कुछ लोग होते हैं जो दूसरे जोन में जाकर फॉर्म भरना चाहते हैं जहाँ वैकेंसी ज़्यादा होती है। तो आप लोगों के फॉर्म में आपको पता चल जाएगा, आपको याद नहीं है तो आपने किस जोन जोन से फॉर्म डाला था, आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म में जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे की बात करें M C F and R D S O के में, तो आपका जो कट ऑफ है दोस्तों यू आर का, यू आर को पैंसठ नंबर लाने ही होंगे दोस्तों, और ओ बी सी का दोस्तों 63 टू चौंसठ नंबर आपको लाने होंगे, तब आपका फिजिकल के लिए नाम आने की पूरी पूरी संभावनाएं होंगी। एस सी और एस टी कैटेगरी बात करें दोस्तों तो आपको करीब करीब 60 से इकसठ नंबर के बीच में आपके नंबर आने चाहिए। नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे की बात करें दोस्तों एन डब्ल्यू आर की, तो देखिए वैकेंसी 2132 है जनरल कैटेगरी की। दोस्तों आपको यहाँ पर करीब करीब चौंसठ नंबर लाने होंगे, ओबीसी को भी यहाँ पर चौंसठ नंबर लाने होंगे। एससी और एसटी की बात करें दोस्तों तो आप लोगों का 60 नंबर पर यहाँ पर हो जाएगा फिजिकल के लिए। दोस्तों नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे की बात करें तो जनरल कैटेगरी को दोस्तों यहाँ पर पैंसठ नंबर लाने होंगे, और दोस्तों ओबीसी कैटेगरी को यहाँ पर तिरसठ, और दोस्तों एससी और एसटी कैटेगरी को दोस्तों यहाँ पर करीब करीब 60 के आसपास नंबर लाने होंगे फिजिकल के नाम, फिजिकल में नाम के लिए। दोस्तों नॉर्थ रेलवे डीएमडब्ल्यू एंड आरसीएफ की बात करें, देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा वैकेंसी है जनरल की, 5144 है, ओबीसी की 3644 है, एससी की 2017 है और एसटी की 1031 है। टोटल वैकेंसी बात करें तो 13153 वैकेंसी है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों यहीं पर है, किस जोन पे है, नॉर्थन रेलवे। और दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉर्म सबमिट हुए होंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका फिजिकल का कट ऑफ जनरल की बात करें तो जनरल कैटेगरी का कट ऑफ दोस्तों करीब करीब छियासठ जाएगा, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का पैंसठ के आसपास आपका फिजिकल के लिए कट ऑफ जाएगा दोस्तों। और एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो बासठ के आसपास आपका कट ऑफ जाएगा एससी और एसटी कैटेगरी का, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं साउथ सेंट्रल रेलवे, ठीक है। आपका जो जनरल कैटेगरी है यहाँ पर तीन हज़ार छः सौ तिरसठ पोस्ट हैं। जनरल कैटेगरी के कट ऑफ की बात करें, एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो सीबीटी के लिए जनरल कैटेगरी का जा सकता है वो है 64, 64 मार्क्स यदि आप लाते हैं जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स तो उनका यहाँ पर फिजिकल के लिए नाम आ सकता है। ओबीसी की बात करें तो भी ओबीसी का दोस्तों 63 के आसपास आपको मार्क्स लाने होंगे। और यदि यहाँ पर बात करें south central railway SC category की तो आपको करीब करीब यहाँ पर इकसठ मार्क्स लाने होंगे और जो एसटी कैटेगरी है उनको भी करीब करीब 60 के आसपास मार्क्स आपको लाने होंगे।
दोस्तों साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करें तो सात सौ संतानवे पोस्ट है, बहुत ही कम पोस्ट हैं, ठीक है। सभी में देखिए टोटल पोस्ट यहाँ पर है एक हज़ार छः सौ चौंसठ, सभी में बहुत बहुत कम पोस्ट है यहाँ पर हर कास्ट में। तो दोस्तों आपको यहाँ पर कम से कम जनरल कैटेगरी को चौंसठ मार्क्स लाने ही होंगे और ओबीसी कैटेगरी को तिरसठ, और दोस्तों एससी और एसटी कैटेगरी का यहाँ पर अंठावन मार्क्स लाने होंगे, तब आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांस हैं फिजिकल के लिए। दोस्तों साउथ ईस्टर्न रेलवे की बात करें तो जनरल कैटेगरी का जो नंबर है तिरसठ नंबर में आपका यहाँ पर फिजिकल के लिए नाम आ जाएगा। ओबीसी का भी करीब करीब बासठ में आपका नाम आ जाएगा। और एससी की बात करें तो आपको साठ नंबर लाने होंगे और एसटी कैटेगरी वालों को दोस्तों अट्ठावन से उनसठ नंबर के बीच में आपका नाम यहाँ पर आ जाएगा। दोस्तों साउथ वेस्टर्न रेलवे की बात करें आरडब्ल्यूएफ की, तो आपका जो यूआर कैटेगरी जनरल कैटेगरी है आपको यहाँ पर करीब करीब चौंसठ मार्क्स लाने होंगे और ओबीसी कैटेगरी को करीब करीब बासठ लाने होंगे। और दोस्तों एससी कैटेगरी को साठ लाने होंगे और यहाँ पर एससी की बात करें तो आपको यहाँ पर साठ लाने होंगे और एसटी कैटेगरी को करीब करीब अंठावन मार्क्स आपको लाने होंगे south western railway and and RWF में। दोस्तों ये जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, जो कि आपकी सीबीटी के लिए जा सकता है, बहुत ज़्यादा संभावना है। यदि आप इतने नंबर लाएंगे दोस्तों तो आप लोग सीबीटी में क्वालिफाई हो जाओगे। फिजिकल की प्रिपरेशन करने लगना, क्योंकि दोस्तों यदि आपकी तैयारी है तो फिजिकल की प्रिपरेशन करिए, क्योंकि पिछले बार रनिंग में बहुत ज़्यादा लोग बाहर हुए थे एसएससी जीडी में, ठीक है। रनिंग में रनिंग को दोस्तों हल्के में लिया था उन्होंने, लेकिन रनिंग में बहुत ज़्यादा बाहर हुए थे। और वेट उठाने को उन्होंने बहुत समझा था कि वेट नहीं उठेगा, लेकिन वेट बहुत ईजी था, कोई भी उठा के ले ले रहा था, वेट में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। रनिंग में बहुत लोग बाहर हो रहे थे। यदि आपको लगता है कि आप इतने नंबर ला लेंगे, मैंने जितने बताया हूँ, तो दोस्तों रनिंग की प्रैक्टिस ज़रूर करने लगिएगा। दोस्तों साउथर्न रेलवे एंड आईसीएफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी में चार हज़ार तीन सौ तिरसठ पोस्ट हैं और इसका कट ऑफ दोस्तों यहाँ पर करीब करीब छियासठ जा सकता है एक्सपेक्टेड कट ऑफ सीबीटी के लिए, और ओबीसी का करीब करीब पैंसठ जा सकता है दोस्तों। और यदि हम एससी कैटेगरी का बात करें तो इकसठ जा सकता है और एसटी कैटेगरी का साठ कट ऑफ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। दोस्तों साउथर्न रेलवे एंड आईसीएफ की मैंने बता दिया है, ठीक है। टोटल पोस्ट थी इसमें नौ हज़ार पाँच सौ उन्यासी। अब वेस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जनरल कैटेगरी में एक हज़ार पाँच सौ छियानवे वैकेंसी है। आपको यहाँ पर दोस्तों करीब करीब पैंसठ नंबर लाने होंगे जनरल कैटेगरी को, और ओबीसी कैटेगरी को भी पैंसठ नंबर लाने होंगे, क्योंकि दोस्तों डब्ल्यूसीआर जोन में ओबीसी और जनरल का लगभग लगभग सेम ही जाता है। एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें दोस्तों तो आप लोगों को करीब करीब तिरसठ और साठ नंबर आप लोगों को लाने होंगे, तब आपका यहाँ पर फिजिकल के लिए नाम आएगा, ठीक है। लास्ट बचा दोस्तों वेस्टर्न रेलवे। दोस्तों वेस्टर्न रेलवे से यदि आपने फॉर्म सबमिट किया है, चार हज़ार दो सौ सत्तासी वैकेंसी है जनरल कैटेगरी की, आप लोगों को करीब करीब यहाँ पर छियासठ नंबर लाने होंगे जनरल वालों को, और ओबीसी वालों को दोस्तों यहाँ पर चौंसठ नंबर लाने होंगे। यदि आपको फिजिकल देना है तो लाने ही होंगे दोस्तों। और एससी कैटेगरी को इकसठ और एसटी कैटेगरी का दोस्तों अंठावन से साठ नंबर पर आपका यहाँ पर नाम आ जाएगा। दोस्तों देखिए, सबसे ज़्यादा वैकेंसी की बात करें तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है तेरह हज़ार एक सौ तिरपन नॉर्थन रेलवे में, ठीक है। उसके बाद बात करें तो दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर वैकेंसी है ईस्टर्न रेलवे में। उसके बाद है दस हज़ार सात सौ चौंतीस वैकेंसी वेस्टर्न रेलवे में। उसके बाद है नौ हज़ार तीन सौ सॉरी नौ हज़ार पाँच सौ उन्यासी वैकेंसी साउथर्न रेलवे में। उसके बाद नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस सेंट्रल रेलवे में। मतलब कि दोस्तों ये जो जोन है यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी हैं और यहाँ से लोगों ने बहुत ज़्यादा फॉर्म सबमिट किया होगा। जो लोग दूसरे प्रदेश से हैं जो इस जोन में नहीं आते उन लोगों ने भी इस जोन से फॉर्म सबमिट किया होगा, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहेगा उस उन जोनों में। लेकिन दोस्तों मैंने जितना आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया है, यदि आप लोगों के इसके आसपास भी आपकी तैयारी है, आप लोग को यदि आपकी तैयारी नहीं है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी दोस्त, ठीक है, मेहनत आपको करनी ही पड़ेगी। यदि आपकी इतने नंबर की तैयारी है तो दोस्तों फिजिकल की प्रिपरेशन आप पहले से कर लीजिएगा रनिंग की, क्योंकि रनिंग में बाद में बाहर हो जाओगे, ठीक है। रनिंग को हल्के में मत लेना। एक्सपीरियंस बता रहे हैं दोस्तों हम, जो हमारे सब्सक्राइबर्स थे उन लोग के द्वारा शेयर किया गया है कि सर हम लोग रनिंग में बाहर हुए हैं, सारी डिटेल जानकारी हमारे पास होती है। तो मैं पहले से आपसे विनती करता हूं कि रनिंग की प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। दोस्तों टोटल सोलह जोन है आप लोगों को पता है, और सोलह जोन में आप लोगों को हर जोन में आपको ऑफिशियल यदि कोई नोटिस आता है तो आपके हर जोन में आपको जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। ऑफिशियल जो भी नोटिस आता है, नोटिफिकेशन आता है, उसकी डिटेल जानकारी हम आपको अपने अपने चैनल पर देते रहते हैं, ठीक है दोस्तों। वो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे इसलिए दोस्तों चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और साइड में बनी बेल आइकॉन जो होगी उसे ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि हम जैसे ही railway group D, RRC group D की कोई भी नोटिस आता है ऑफिशियल तो उसकी जानकारी हम दें तो वो आप तक सही समय पर पहुंच जाए। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। कुछ भी क्वेश्चंस होते हैं आपके तो आप कमेंट कर कर हमें RRC group D से रिलेटेड पूछ सकते हैं।